हेलो दोस्तों, स्वागत है आज आपका हमारी इस नई वीडियो में। इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ साइंस के कुछ क्वेश्चन। ये हमारे साइंस के क्वेश्चनों का पार्ट थर्ड है। इसके बाद हम और भी पार्ट निकालेंगे, तो चलो शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक में अनुचुंबकीय है? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक में अनुचुंबकीय है। लोह है, हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है या नाइट्रोजन है। अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसके लिए हम थोड़ा वेट करेंगे। तो इसका आंसर है सी, ऑक्सीजन। एक, एक प्राकृतिक अनुचुंबकीय ऑक्सीजन है। अनुचुंबकीय पदार्थ वे पदार्थ होते हैं जो किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्षेत्र की दिशा में आंशिक रूप से ही चुंबकित होते हैं। किसी अतिचुंबक के समीप लाए जाने पर, पर ही ये आकर्षित होते हैं। जब इन्हें किसी अतिचुंबक के, के पास ले जाया जाता है तो ये उसकी ओर आकर्षित होते हैं। इनके उदाहरण हैं example oxygen, platinum, sodium, aluminium, potassium. Okay, इसी के साथ हमारा सेकंड क्वेश्चन है, एटम बम किस सिद्धांत पर, किस सिद्धांत का आधार होता है? एटम बम किस सिद्धांत का आधार होता है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि नाभिकीय विखंडन है, नाभिकीय संलयन है, इनमें से कोई नहीं है। तो अगर आपको पता है तो आप बताइए प्लीज़ कमेंट करके। तो इसका आंसर है नाभिकीय विखंडन। मतलब जब भार, दो भारी नाभिकों को खंडों में विभक्त हो जाते हैं, जब दो भारी नाभिक खंडों में विभक्त हो जाते हैं तो इनके साथ बहुत सी ऊर्जा उत्सर्जित होती है। जब दो भारी नाभिक खंडों में विभक्त हो जाते हैं तो इनके साथ बहुत सी ऊर्जा उत्सर्जित होती है। तो इस अभिक्रिया को ही नाभिकीय विखंडन कहते हैं। इसी के साथ हमारा तीसरा क्वेश्चन है, जल में आसानी से घुलनशील है। आपको बताना है कि इनमें से जल में कौन सा आसानी से घुलनशील होता है। कार्बन होता है, नाइट्रोजन होता है, अमोनिया होता है या फिर आयोडीन होता है। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। तो इसका आंसर है, अगर आपको पता है तो आप बता सकते हो। तो इसका आंसर है अमोनिया। तो जल में जो आसानी से घुलनशील होते हैं वो है अमोनिया। वह गैसें जिनमें उपस्थित हाइड्रोजन परमाणु जल के अणुओं के साथ सरलतापूर्वक हाइड्रोजन बंध बनाता है, वे जल में अधिक घुलनशील होती है, जैसे अमोनिया। अमोनिया एक ऐसी गैस है जो जल में आसानी से घुल जाती है। इसी के साथ हमारा चौथा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वायुयानों के टायरों में भरने में निम्न गैस का प्रयोग किया जाता है। आपको बताना है कि जो वायु वायुयान होते हैं इनके टायरों में कौन सी गैस होती है। हाइड्रोजन होती है, नाइट्रोजन होती है, मैग्नीशियम होती है या फिर नियोन, नियोन होती है। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हो।
तो दोस्तों इसका आंसर है, इसका आंसर है नाइट्रोजन। वायुयानों के टायरों में भरने के लिए नाइट्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है। वायुयान के टायरों का दबाव एवं तापमान उच्च होता है। जो वायुयान होते हैं इनके टायरों का दबाव एवं तापमान बहुत अधिक होता है, जिससे वायु या, वायुयान के उतरने एवं रुकते समय टायरों में विस्फोट होने की संभावना होती है, क्योंकि जब वायुयान उतरते हैं तो वो नीचे सड़क पे लगते हैं, जिससे उनके विस्फोट होने की संभावना अधिक होती है। नाइट्रोजन गैस का दबाव कम होने के कारण टायरों में विस्फोट की संभावना कम रहती है। इसी के साथ हमारा पांचवा क्वेश्चन है, गेहूँ की खेती के लिए कौन से उर्वरक का उपयोग किया जाता है? आपको बताना है जो गेहूँ की खेती होती है उसमें उर्वरक का उपयोग किया जाता है, नाइट्रोजन का किया जाता है, पोटेशियम का किया जाता है, तांबे का किया जाता है या फिर लोहा का किया जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन पादपों के लिए आवश्यक तत्व है। गेहूँ की फसल के लिए नाइट्रोजन उर्वरक है। गेहूँ की उचित विकास के लिए नाइट्रोजन का होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद हमारा छठवां क्वेश्चन है, लाल स्याही बनाई जाती है। तो हमारा छठवां क्वेश्चन है, लाल स्याही बनाई जाती है। आपको बताना है कि लाल स्याही काई से बनाई जाती है, फिनॉल से या फिर फिनॉल से या फिर एनिलीन से या फिर इओसिन से। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके आंसर बता सकते हैं। तो इसका आंसर है इओसिन से। इओसिन एक टेट्रा ब्रोमोफ्लोरीसीन है। अधिकतर लाल स्याही इओ इओसिन का तनु विलयन होती है। इसी के साथ हमारा सातवां क्वेश्चन है, एक कार की एक कार बैटरी में प्रयुक्त वैद्युत अपघट्य होता है। जो एक कार होती है उसमें वैद्युत अपघट्य होता है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, सल्फ्यूरिक अम्ल होता है या नाइट्रिक अम्ल होता है या अशुद्ध जल होता है। तो इसका आंसर है सल्फ्यूरिक अम्ल। <clears throat> कार बैटरी में प्रयुक्त वैद्युत अपघट्य सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four होता है। इसकी प्राकृतिक परवल अम्ल की होती है। इसी के साथ हमारा आठवां क्वेश्चन है, पेडोलॉजी निम्न वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। आपको बताना है कि पेडोलॉजी किस किसके अध्ययन से होती है, वायुमंडल के, मिट्टी के, प्रदूषण के या फिर बीज के। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो इसका आंसर है मिट्टी। पेडोलॉजी के अंतर्गत मृदा या फिर मिट्टी के प्रकार एवं इत्यादि का अध्ययन किया जाता है। मृदा एक भौतिक घटक है, ये एक भौतिक घटक है जिससे हरे हरे पौधे कच्चे पदार्थ कच्चे पदार्थ के रूप में कच्चे पदार्थ के रूप में जल एवं खनिज लवण प्राप्त करते हैं। मिट्टी भौतिक चट्टान के अपक्षय से निर्मित होती है। जो पेडोलॉजी है इसमें मिट्टी वगैरह का अध्ययन किया जाता है। इसके बाद हमारा नौवां क्वेश्चन है, हमारा नवा क्वेश्चन है, हाइड्रोफाइट कहते हैं। आपको बताना है कि हाइड्रोफाइट कहते हैं एक सामुदायिक जानवर को, एक जलीय पौधे को, एक या फिर एक पौधे या रोग को। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके हमें आंसर बता सकते हैं। तो इसका आंसर है सेकंड वाला, एक जलीय पौधे को। बहुत अधिक जल में एच टू ओ में वाले स्थान पर पाए जाने वाले पौधों को हाइड्रो, हाइड्रोफाइट कहते हैं। इनमें बड़े बड़े अंतराकोशिकीय स्थान होते हैं जिनमें वायु भरी होती है, जो कि पौधों के तैरने में सहायक होते हैं। जो पौधे होते हैं ये तैरते भी हैं। इन पौधों को यांत्रिक ऊतक भी बहुत कम विकसित होते हैं या उनका पूर्ण अभाव होता है। इसी के साथ आज हमारा अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए की प्रचुर स्रोत है? आपको बताना है कि जो विटामिन ए है इसका स्रोत है सेब है, पपीता है, अमरूद है या फिर आम है। तो दोस्तों इसका आंसर है, तो इसका आंसर है हमारा आम। जो आम होता है इसमें सभी जो फल होते हैं उनमें सबसे अधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। इसी के साथ इसमें विटामिन सी तथा विटामिन ई भी पाया जाता है। धन्यवाद दोस्तों।